नमस्कार श्रोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं शशिकांत यादव। छत्तीसगढ़ की एकमात्र सीट सहित पंद्रह राज्यों की छप्पन राज्यसभा सीटों के लिए सत्ताईस फरवरी को मतदान होगा। रायगढ़ के भाजपा नेता देवेन्द्र प्रताप सिंह ने आज विधानसभा परिसर पहुंचकर अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। नामांकन पत्र दाखिल करने की कल अंतिम तिथि है। खेल मंत्री टंकराम वर्मा ने आज विधानसभा में घोषणा की कि राजीव युवा मितान क्लब को भंग किया जाएगा। साथ ही उन्होंने इस क्लब के तहत किए गए अब तक के खर्चों की जांच कराने की भी बात कही है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज रायपुर रेलवे स्टेशन से अयोध्या स्पेशल ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस आस्था ट्रेन से छत्तीसगढ़ के लगभग साढ़े तेरह सौ श्रद्धालु रामलला के दर्शन के लिए रवाना हुए हैं। आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भाजपा की प्रदेश इकाई द्वारा आज रायपुर में सभी मोर्चों के प्रदेश अध्यक्षों, महामंत्रियों और प्रकोष्ठों के प्रदेश संयोजकों तथा सह संयोजकों की बैठक आयोजित की गई। बैठक में पार्टी के क्षेत्रीय संगठन महामंत्री अजय जामवाल और प्रदेश संगठन महामंत्री पवन साय ने लोकसभा चुनाव को लेकर प्रदेश द्वारा पार्टी द्वारा संचालित विभिन्न गतिविधियों और कार्यक्रमों की प्रगति की समीक्षा की। वहीं भाजपा के प्रदेश कार्यालय कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में राज्य स्तरीय लाभार्थी सम्मेलन का भी आयोजन किया गया। इस मौके पर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंहदेव ने कहा कि 20 और 21 फरवरी को लोकसभा स्तर पर और 22 तथा 23 फरवरी को मंडल स्तर पर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर मंडल के अंतर्गत अनूपपुर न्यू कटनी स्टेशन के घुनघुटी स्टेशन में तीसरी लाइन कनेक्टिविटी का कार्य किया जाएगा। इसके कारण 18 से 26 फरवरी तक इस रूट पर चलने वाली 24 ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है। इनमें लखनऊ रायपुर गरीब रथ एक्सप्रेस सहित अन्य ट्रेनें शामिल है। और बसंत पंचमी और सरस्वती पूजा आज छत्तीसगढ़ सहित देश के विभिन्न भागों में श्रद्धा, आस्था और उल्लास से मनाई जा रही है। इस अवसर पर ज्ञान, विवेक और विद्या की देवी मां सरस्वती की पूजा आराधना की जा रही है। ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।